नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Deva Siloniya और आज मैं दोबारा आप सभी के सामने की बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक वीडियो लेकर आया हूँ। वीडियो का जो कि आपने टाइटल और थंबनेल तो देख ही लिया होगा कि मैं किस चीज़ की वीडियो लेकर आया हूँ। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताऊँगा कि मेरे पास ये आठ वेबसाइट और ऐप्स की लिस्ट है जहाँ पे आपको ये पता लग जाएगा कि आपकी वैक्सीन कब और कहाँ लगनी है। और ये आपको वैक्सीन बुक करने के लिए जो स्लॉट बुक करने होते हैं उसके लिए भी आपको ये नोटिफिकेशन देंगे। कुछ ऐप्स ऐसी हैं जो ईमेल के ज़रिए नोटिफिकेशन देंगी, कुछ ऐसी है जो मोबाइल नंबर पर नोटिफिकेशन देंगी, कुछ पे आपको फाइंड करना पड़ेगा और क्या क्या इनके ऊपर अवेलेबिलिटी है वो सारी चीज़ें आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को शुरू से आखिर तक पूरा देखना ताकि अगर आपको वैक्सीन लगवानी है, आपको अपनी फैमिली को वैक्सीन लगवानी है, तो वो वैक्सीन जल्दी से लगवा पाओ और आपको जल्दी से स्लॉट आपका जो बुक हो जाए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ अपने चैनल पर लेकर आते रहते हैं। तो जो हमारी पहली वेबसाइट है वो है वैक्सीनेट मी। ये एक वेबसाइट है जिसका यहाँ पे मैंने इंटरफेस भी खोल रखा है लैपटॉप के ऊपर, बल्कि इन्होंने खुद बोला है कि आप हमारी वेबसाइट को अगर मोबाइल के ऊपर ज़्यादा यूज़ करोगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से इसका इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आप इसको मोबाइल पे यूज़ करना। इसके अंदर आपको नॉर्मली अपना जो है स्टार्टिंग में जब आप इस वेबसाइट को यूज़ करोगे तो आपको इसके ऊपर डायरेक्ट अपना स्टेट डालना है और आपको अपना पिन कोड या स्टेट में से कुछ भी डाल के सर्च कर लेना है। उसके बाद फिर आपको आगे की डिटेल बता देगी कि आपको कैसे कैसे इसके ऊपर अप्लाई करना है, क्या क्या डिटेल देनी है। उसके बाद आपकी वैक्सीनेशन इस यहाँ से भी अप्लाई हो सकती है। उसके बाद जो हमारी दूसरी वेबसाइट है वो है under forty five dot in. ये स्पेशली वैक्सीन के लिए ही बनाई गई है। अंडर फोर्टी फाइव जो आप दिखाई दे ही रहा आपको, जैसे पैंतालीस उम्र से कम वालों के लिए है। तो इसमें क्या होगा, इसमें आपको ना टेलीग्राम का एक लिंक दिया जाएगा जब आप इसके ऊपर रजिस्टर कर दोगे। इस वेबसाइट का इंटरफेस कुछ मतलब ऐसा सा है कि इसके ऊपर आपको स्टेट बतानी है और डिस्ट्रिक्ट बतानी है। उसके बाद आपको यहाँ पे लिंक पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ना टेलीग्राम के लिंक आने मिल जाएगा एक। जब आपके मोबाइल पे अगर टेलीग्राम होगा तो आपको वहीं पे नोटिफिकेशन आनी शुरू हो जाएंगी। जैसे ही आपके एरिया में वैक्सीन आएगी तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। उसके बाद जो अगली वेबसाइट है वो हमारी गेट जैप डॉट इन। इस वेबसाइट के ऊपर क्या है, इस वेबसाइट पे अगर आप अप्लाई कर दोगे, यहाँ पे आपका नाम, district, email, phone number without country code डालना है, जैसे डायरेक्ट मोबाइल नंबर डालना है, आगे कंट्री कोड नहीं डालना है। और आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है, आपका रजिस्ट्रेशन इसके ऊपर हो जाएगा। उसके बाद जब भी वेब, जब भी वैक्सीन अवेलेबल होगी तो ये वेबसाइट आपको नोटिफिकेशन भेजेगी आपके ईमेल पे और आपके मोबाइल नंबर पे ये डायरेक्ट मैसेज करेगी और आपको बताएगी कि अब आपके एरिया में जो जिस एरिया में आपको वैक्सीन चाहिए वहाँ पे वैक्सीन अवेलेबल है और आप वहाँ पे वैक्सीनेशन करवा सकते हो। इन सब जो वेबसाइट्स हैं इन सब के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप जाके इन सब वेबसाइट्स को चेक कर सकते हो। मोबाइल के थ्रू इन सब वेबसाइट्स के ऊपर रजिस्ट्रेशन हो सकता है और ऑलमोस्ट जो वेबसाइट है वो सारी मोबाइल की ही है और आप इनको मोबाइल पे जाके यूज़ कर सकते हो। उसके बाद जो अगली वेबसाइट है वो है हमारी ये वेबसाइट नहीं है, ये ऐप है, ये एयरटेल थैंक्स ऐप है जो कि एयरटेल कंपनी की है। आपकी किसी भी मोबाइल से आप इसके ऊपर रजिस्टर कर सकते हो और इसके अंदर आपको एक इसके अंदर आपको एक स्लॉट मिलेगा कोविड एसओएस करके। उसके अंदर आप बहुत सारी चीज़ें अप्लाई कर सकते हो। जैसे इन्होंने इसके अंदर बोला है कि ये खाना प्रोवाइड करा रहे हैं, वैक्सीन प्रोवाइड करा रहे हैं और उसके अलावा ये अपने यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो ये अपनी वेबसाइट के ऊपर आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। इन्होंने कई सर्विसेज अपनी वेबसाइट के ऊपर दी है। आप चाहो तो इनकी जो ऐप है उसके ऊपर जाके चेक कर सकते हो। ये वैक्सीन के साथ साथ आपको सिलेंडर, गैस का, फूड और और भी बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड कराने के बारे में बोल रहे हैं। आप एयरटेल थैंक्स ऐप पे जाके रजिस्टर करके इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद जो अगली कोई ये वेबसाइट नहीं है, ये हमारी गवर्नमेंट की गवर्नमेंट की जो कोरोना हेल्प डेस्क है उसका चैटबॉट है जो कि व्हाट्सएप के थ्रू आपका काम करेगा। आपको एक नंबर दे दिया गया है, इन्होंने अपनी वेबसाइट पे नंबर दिया है। उस नंबर पे आप जाके मोबाइल नंबर है उस नंबर को आपको सेव करना है। ऐसे ही कोई नंबर मत सेव कर लेना। मैं आपको साफ बता रहा हूँ कि आप, अगर मैं बता रहा हूँ, आप जाके उस नंबर को चेक कीजिए जो वेबसाइट है उसके ऊपर अगर आपको नंबर मिलता है तो वहाँ पे आप इस नंबर को सेव कर लीजिए और रजिस्टर कर दीजिए। जब आप इस नंबर पे व्हाट्सएप से मैसेज करेंगे तो आपका चैटबॉट शुरू हो जाएगा। जैसे आपकी कुछ जो बैंक की ऐप्स हैं उनका भी चैटबॉट होता है और काफ़ी सारी ऐसी ऐप्स हैं जो चैटबॉट के थ्रू व्हाट्सएप पे ही आपको मैसेज भेजती हैं और व्हाट्सएप पे ही आपके जो बिल्स वगैरह है वो सारे ट्रांसफ़र कर देती है। वैसे ये भी आपका व्हाट्सएप के थ्रू काम करेगा, आपको व्हाट्सएप पे अप्लाई कर देना है। उसके बाद जब आप वहाँ पे उनसे पूछोगे, चैटिंग होगी आपकी चैटबॉट के साथ और वो आपको बता देगा कि आपके एरिया में वैक्सीन अवेलेबल है या नहीं है। और अगर आपके एरिया में वैक्सीन अवेलेबल होगी तो आपको कोविन वेबसाइट का लिंक दे देगा, आप वहाँ से जाके उसको सर्च कर सकते हो। उसके बाद हमारा आता है पेटीएम। पेटीएम के बारे में तो सभी को पता है कि पेटीएम के ऊपर वैक्सीन का जो स्लॉट फाइंडर है वो एक उन्होंने लॉन्च किया। जैसे ही आपके एरिया में वैक्सीन अवेलेबल होगी तो वो आपको नोटिफिकेशन भेजनी शुरू कर देते हैं। जो पेटीएम की नोटिफिकेशन मोबाइल के ऊपर आती है वहाँ पे आपको बता दिया जाता है कि आपका जो वैक्सीनेशन सेंटर है जहाँ पे आपको वैक्सीन चाहिए वहाँ पे वैक्सीन अवेलेबल है, तो और आप वहाँ पे पेटीएम के थ्रू जाके डायरेक्ट वहाँ पे वैक्सीनेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। कोविन के बाद अगर कोई दूसरी वेबसाइट या कोई ऐप है जो काफ़ी ट्रस्टेड है तो ये पेटीएम ही है। लेकिन होता क्या है, इंडिया के अंदर यूजर्स बहुत ज़्यादा है और जो हमारी इंडियंस वेबसाइट्स होती हैं वो ज़्यादा लोड नहीं ले पाती हैं, इस वजह से वो क्रैश हो जाती हैं। देखो, कोविन वेबसाइट के बारे में सभी को पता है, वैक्सीन उस पर कई बार अवेलेबल होती है लेकिन शो नहीं होती है क्योंकि बहुत सारे लोग उसको एक बार में खोल लेते हैं, तो उससे ना वेबसाइट्स जो होती हैं वो क्रैश हो जाती हैं। अगर एकदम बहुत ज़्यादा ट्रैफिक वेबसाइट्स के ऊपर आ जाता है तो वो क्रैश हो जाती हैं। इसीलिए जो हमारी गवर्नमेंट की वेबसाइट्स होती हैं, आपने देखा होगा कि वो हैंग होती रहती हैं, कम चलती हैं, क्योंकि जो उनका जो लोड लेने की कैपेसिटी है, जो उनकी रैम होती है, मोबाइल की तरह वेबसाइट्स की भी रैम होती है, वो जब हैवी हो जाती है या उसका ऊपर लोड ज़्यादा आ जाता है तो वो क्रैश हो जाती है। तो वही कंडीशन आपकी ऐप में, ऐप के ऊपर और ये क्या बोलते हैं वेबसाइट सब के ऊपर यही चीज़ लागू होती है। तो इसीलिए इतनी सारी चीज़ें मैं बता रहा हूँ और ये इतनी सारी वेबसाइट्स और ये मैं बता रहा हूँ कि अगर एक जगह पे आपकी ऐप क्रैश हो गई है तो आप दूसरी जगह पे जाके अप्लाई कर सकते हो, वहाँ से मे भी आपका स्लॉट बुक हो जाए।
तो पेटीएम से आप बुक कर सकते हो, बिल्कुल आसान है और पेटीएम ट्रस्टेड है। उसके बाद एक और वेबसाइट है find slots, find slot dot in. इसकी ये डायरेक्टली कोविन से अटैच्ड है, ये सिर्फ कोविन की एपीआई यूज कर रही है। एपीआई जो होता है वो होता है एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। इसके अंदर क्या होता है, जो आपकी ऐप होती है, जैसे हमारी कोविन ऐप है, वो अपनी एपीआई दे देती है और जो सारी वेबसाइट्स को, तो वो उसी के थ्रू काम करती हैं और वो सारा डाटा कोविन से लेके अपनी वेबसाइट पे डाल देते हैं और वहीं से आपका जो सारा काम होता है। तो ये सेम टू सेम ये कोविन की एपीआई यूज कर रही है, तो ये सेम कोविन वेबसाइट जैसी है, सेम वैसे ही इसके ऊपर रजिस्ट्रेशन होगा। ये सिर्फ इसलिए है कि अगर आपकी कोविन ऐप क्रैश हो जाती है तो आप इसके ऊपर जाके अपना स्लॉट बुक कर सकते हो और यहाँ से भी आप वैक्सीनेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद आती है हमारी आठवीं मोस्ट ट्रस्टेड जो है वो है कोविन ऐप और कोविन वेबसाइट। दोनों में से आप किसी के ऊपर भी जाके ट्राई कर सकते हो, सर्च कर सकते हो। और आरोग्य सेतु ऐप तो इसके बाद है ही। तो इसके अंदर क्या होता है कि आप अप्लाई तो इससे कर सकते हो, लेकिन इसके ऊपर लोड होने की वजह से जो ये मैंने इससे पहले जो सारे की सारी डिटेल बताई, मैं तो यही बोलूँगा कि आप सब पर रजिस्टर कर दीजिए। कहीं ना कहीं से अगर आपको मैसेज आता है, जो हम भी सबसे पहले मैसेज आएगा, आप उसके थ्रू अप्लाई कर दीजिए और अपनी वैक्सीनेशन लगवा लीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि मैं पेटीएम पे कैसे वैक्सीनेशन फाइंड करनी है या इनमें से कोई भी वेबसाइट जिसके ऊपर आपको लगता है कि हमें वैक्सीनेशन के लिए पूरी प्रोसेस चाहिए, मैं कोविन वेबसाइट और आरोग्य सेतु ऐप के बारे में तो बना चुका हूँ कि वहाँ पे आपको वैक्सीनेशन के लिए कैसे अप्लाई करना है। उसके अलावा जो बाकी की वेबसाइट और ऐप्स हैं, अगर इनके ऊपर आपको पता करना है कि कैसे वैक्सीनेशन के लिए अप्लाई करना है, तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा। और आप और अगर हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।